जाली वही हम पहले section की तरफ चलते हैं इसमें जादा जो questions होंगे वो travel के अंदर इबादात से related होंगे तो सबसे पहले इसको define कीजिए कि जैसे हम कोई travel के उपर निकलते हैं तो इबादत के especially नमाज के point है उसे सफर की definition कब हमारे उपर लाग हो जादे कि अब आप सफर के अंदर हैं और आप उस definition के मताबिक नमाज आपके उपर कौन सी वाली पढ़िए इसमें देखेंगे जी दो चीज़े हैं एक प्रही है कि आप कितने दिनों के लिए निकल रहे हैं तो वो सही बुखारी में है 19 दिन 19 दिन अगर 19 दिन हाँ वो रवायते हैं मुसानफ इबन इबी शैबा के अंदर मुझूद हैं सहाब एकराम के अकवाल हैं लेकि जो मजबूत हदीश शरीफ है वो 19 दिन वाली है या उन्निस दिन से अगर आप काम के लिए निकले आना तो आप मसाफिर है और दूसरी जरू और इंग्लिश में माईल है ये इंग्लिश में लफ्स अरभी से गया है वह पहले हम दुनिया के और आप उसको रौंड आफ करें तो दो किलो मेटर और जो वैसे आपका जो फूट पाउंड सिस्टम में चल रहा है ना वो 1.6 किलो मेटर होता है लेकिन अरभी माईल है तो यह आलमस्ट 18 किलो मेटर बन गया चले इसको भी 20 किलो मिटर जब आप अपने शहर से बाहर देख लेंगे कराची में आप बैसे 40 किलो मिटर घुमें आप शहर से बाहर नहीं है इल्दा ये कि कराची के सब सीटीज बना दिये जाए वैसे मुझ से पूचा जाए तो मैं तो किसानी हम के लिए कि वो उनके उपर सफर के सारे आकामात लागू होंगे जिसमें नमाजों का जमा करना भी आ जाता है और पिर जो कैटस्ट्रॉफिक कंडिशन है वो भी उसमें आ जाती है तो अगर आप ने उसको कुरॉलरी के तोर पर कोश्चन लिखे है तो मैं उसमें क कि वहां से निकलता है वो बीस किलो मीटर के लाहूर शेयर कि दूद जैसे के शादरा हो गया या शेख भूरा उस हदूद से बाहर वाली इसके बाहर आपका बीस किलो में चाहिए प्लस सही बुखारी में मुझूद है कि हजब सफर से वापिस आते तो कूफे के बाहर पढ कूफे से बाहर पढ़ते हैं तो फिर हम पसर पढ़ेंगे और नमाजें जमा करने वाली वी फिसलिटी तो अधरत यली अल्ला की फिसलिटी से फाइदा उठाते थे यानि यह कोई ऐसी चीज नहीं जो आप में को कुई कर रहे हैं नहीं इस फिसलिटी से आपने फाइदा उ ड्राइवर्स हैं जो मैंने उनके बारे में बात की थी कि ड्राइवर्स अल्ला का शुकर अदा करें रोजाना जोरसर को जमा करें मगरिवशा घारा के जमा करें और रात को ट्राइवलिंग करते हैं तो मगरिवशा जो है इधर से जमा करके निकले और दिन को अगर महां से आप मुसाफिर तो कराची पहुंच के नहीं है लेकिन रास्ते में मुसाफिर आप अगर गुजरात रुके तो गुजरात तो आप रुकेंगे एक घंटे के लिए या स्टेशन पे पांच मिनिट के लिए या इवन आप लाहर दस दिन अपने किसी दोस्त के पास रुके अब यह नहीं देखा जायेगा कि कराची आप एक महिने के लिए निकले में तो रास्ते में जो यह दस दिन आए तो यह उननीस से कम ही वह दस दिन आब वहाभी मुसाफिर बलके दस-दस दिन करते वे अगर पकस्तान के सारे सीटीज घूमे आप जो और अगर कैटस्ट्रॉफि किंडिशन हो जाए जिसना के मुसंणफ इबने बिशाइबा में और सुनकुबराल भाई हकी में आता है अज़र तुस्मान इगनी के दोर में आजर बाई जान की जो जंग थी उसमें अब दूलाइब नुमर कहते हैं कि हम रशिया में जब गे उस जंग के लिए तो हमने किसी काम के सिल्सरे में दस दिन के लिए वहां पता चला नहीं सर दो दिन और रुख जो बारा होगे इस तरह एक दो एक दो करते भले आप दो महीने वारो के आप चुके हालते इसदरारी कैफियत में है कैटस्ट्रोफिक किंडिशन जिसे इंग्लिश में कहा जाता है तो व अगर अगर तो इमाम मुखीम है तो मसाफिर उसके पीचे चार फर्स पूरे पढ़ेगा इन नमाज पूरी पढ़ेगा वो प्रोटोकोल देगा इमाम को अल्बता प्रेफर यही करना चाहिए कि अगर मसाफिर ज्याद है तो इमाम मसाफिर को आगे कर दे मसाफिर दो फर्स पढ़के सलाम फिर देगा और वहां के मुकीम लोग जो है ना सलाम फिरने के बाद आखरी की दो रखते पढ़ेंगे उसमें सिर्फ सुरत फातिया बढ़ी जाती है वैसे सुरत भी मिला सकते है लेकिन इमाम काबा हरम मदीना के इमाम के बीचे पढ़े मदीना सी मेंא उमन आठ दिन के लिए ل Steins गाते हैं तो वो भी उनीस दिन से काम है लेकिन हम जब मजयेञैंबी के इमाम के बीचे पढ़ेंगे तो प्रैफर करेंगे करें पूरी पढ़ें लेकिन अगर आपकी जमात रहेगी तो आप कसर भी पढ़ सकते हैं अच्छा ये भी आप याद रखेंगा कुरान में आए कि सफर में हो तो कोई हरज नहीं के कसर करो कसर इस नॉट अब्लिगेटरी यह अब्लिगेशन नहीं है यह जबरदस्ती नहीं कि जरूर आप ने करनी है यह एक फिसिलिटी है आप अवेल कर सकते हैं क्योंके साबह एकराम से इवन खुद नबी लिएसलाम से भी सफर में पूरी नमाज भी साबित है जवाज की हद तक सुन निसाई में मुझूद है अधरत आईशा कहती है मैं सफर में थी नबी लिए अपने खेमे मे पे Rain and आप फिसिलिटी ले भी सकते हैं नहीं भी ले सकते सुननध कुतनी में मझूद है कि नबी लिए सफर में पूरी नमाज भी पढ़ लिया है ज्यादा के ज्याधा है पता नहीं मैं सफर ही चाया या निहां तो जब आपको शак पढदत आ तो हुआख पूरीये नमाज जम्हा करना इसी के सब्ट लेटा जाए या पर्शन था अकेले पढ़नी आ वट पढ़एगे ना तो आप फजल के दो फर्स जो जो सुनते हैं वट नहीं है नहीं तरहीं जिलाना एक लाग चीज है बुखारी मुस्शिम में अदीश है अब दूला बिन कि उनकी टैथ होगी और ये बियान वो कर रहा है जो अब दूला बिन अमर का बेटा है वो कहरे हैं मैंने इन में से किसी को भी सफर में दो से ज़्यादा रखते पढ़ते में नहीं देखा सवाए मगरिब के वो तीन रखत दो फजर, दो जोर, दो असर, तीन मगरिब और दो इशादा अब वितर भी नहीं इशादा अब उस तरह आज़े नबी लिए अपना जाती शगफ था बुखारी मुस्लिम में है कि आप सफर में तहजुद की नमाज भी पढ़ते थे लेकिन अबलिगेटरी नहीं है, उम्मत में लाजिम नहीं इसी तरीके से फजर की दो सुनते, ये एक अपना शगफ था आप इसको रात की नमाज के तौर में लेते थे जो फजर की दो सुनते हैं, इसलिए आपको बुखारी मुसलिम में जो आहादीस मिलेंगी क्याम-ल-ल-ल-य-ल या उसको आप तरावी कहलें नमजान में, ये सब कसब करते थे लेकिन उम्मत में जो लाजिम की गई हैं वो पाँच ही नमाजे हैं, आम हालत में भी और सफर में भी वो पाँच ही है, और सफर में फसिलिटी जमा करने वाली थे गए और वितर की वाजबियत है भो फिर इशाकी नमाज में, वाजबियत उनों इन्हों नवने खुद बनाई ही है, वो असल में ताकीदी सुनत है, वो जामिया तिरमजी में मुझूदे हैं अगर ये गुना होता ना तो नमाजे च्छे हो जाती ही नमाजे पांच ही और मैं आपको अगली बार बता हूँ अलमुताइमा मालिक में सही सनसे है कि साध इबन अभी विकास रदियल्लाव टाला नो फाते अदसिया जिन्होंने पर्शियन अंपायर गिराई थी वो इशा की पांच रखते पड़ते थे चार फर्ज और एक वितर तो अगर किसी का आद बिल्कुल टाइम नीए तो एक वितर भी पड़ते है तही जाइज है अच्छा नेक्स भी वाई अब ट्रैवल के दुरान आप यह जहाज में भी है यह ट्रेन में भी है तो बाइक पे यह गाड़ी पे तो तब तो आप अपनी गाड़ी रोग कर नमाज कर दो अब इसके साथ ही स्टार्ट जो अब जो सवाली के उपर आप बैठे हुए जो फून के बाद कोई मुश्किन नहीं रहा है तो इस तरह नी डिरेक्शन चेंज करती वो तो आलमोस आटेंगा अच्छा बाकी रहेगी जो आपकी अपनी गाड़ी है तो तो रोक्या चब चाहें पढ़ सकते हैं अच्छा जहाज का भी ऐस सच एक रूट होता है और सौदी लाइन में तो मैंने कई बार नमाज खुद पढ़ी है उसमें तो बकारा डिरेक्शन आफ की विला नजर आ रही होती है सामने पीछे उन्होंने एंड पे टेल पे एक पोर्शन भी बनाया होता है नमाज पढ़ने के लिए मैं तो जागे खड़े हो कही पढ़ साम ठीक है ज सजदे के लिए जादा जुकाया यानि कोई फटा शटा सामने नहीं रखना और सवारी की डिरेक्शन का भी ख्याल नहीं रखते थे किस तरफ मूड रही है अलबता लेकिन उसी दीज में है कि अलबता आप फर्स नमाज के लिए सवारी से उतरते थे लेकिन जो कैटस्ट्र दिगरी की टॉल्नस मजूद है हाँ ये जेन में रखेगा नभी सल्लाओ अलेही वालिए सल्लम की अधीस है जामय तिरमजी के अंदर जो बसे नवी है ना जी वो इस तरह है कि किबला जो है ना लेफ्ट पर आपका मशरिक है राइट पर मखरिब है और किबला आपका जुर मैं इतना भी ऑजाओं तो आल्मस्त किबला रूखु तो नभी ने सांव पर माया कि शलेके मखरिब तक ये सारा किबला है और आपको ये मैं बताओंगा क्योंकि हमारा बहुते हैं तो आपको कूँगा जुनूब से लेकिशमाल तक ये सारे किबला सामने वहाँ डिरेक्श मेरे ट्रैफली कोई मुश्किल नहीं है इस इत्वार से नमाज के देखें हमारे पास जब आपशन है नमाजों को जमा करने का ठीक है यह अगला कोसे था मैं इसके साइस को लेट कर देता हूँ देखें आपको अल्ला ने इतनी टॉर्नस दिये कि आप जोर असर की नमाज जोर का वक्त दाखिल होने से लेके आप आज कर बारा मज़े से लेके साड़े शे तक पढ़ सकते हैं तो उतरना जमीन पर भी जरूरी नहीं अंदर ही आप कर लेए अच्छा और मगरी बुरिशा गुरूबे अफ़ताब से लेगे आप फजर तक किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं जब 8-10 गंटे का आपके पास मार्जन मुझूद है इतना कौन सा लमा सफर होगा वो बहुत कम सफर इस तरह के आते हैं फजर आ सकती है जादा से जदा है और फजर में बड़ी इसमाइश होती है बास वकार फजर का टाइम ही नहीं शुरू होता जाज में जाज उस तरह ट्रैवल कर रहा होता है जो आपोसिट सम्त में होती है और अगर वो उस सम्त में कर रहा हो तो एकदम में सुरू सामने आ जाता है तो उसमें जार है कि ला युकलिफ ल्लाहु नफसन इल्लाहु साहा अल्ला तरह किसी जान पर उस से बढ़कर बोजनी डालता मैं समझता हूँ कि ये जिस दोर के मसाइल थे ना उस दोर में लाने फिसलिटीज भी तो दे दी है ना देखें सहाब एकराम तो बड़े परशान हुए जब सही मुस्लिम एदीज से नवी लिसलाम ने कहा कि दजाल जब आएगा ना पहला दिन एक साल का होगा दूसरा एक महीने का तीसरा एक हफ़ते का और उसके बाद नॉर्मल दिन आप लेट लॉंग को डिफाइन करके आप अंदाजा कर लेते हैं कि बला किस तरफ है नमाज की आलमोस अप्रॉक्सीमेट टाइमिंग किया है और इसमें आप सफर में फिसलिटी हासिल करें जहर असर को जमा करे और मगरी होगा और इसमे चालते हैं जमा तक दीम भी जमाताखीर भी और जमाई सूरी भी जमा तक दीम यह ही कि जमाताखीर भी जमाताखीर तो जोर असर को जमा करें, मगरिवर्चा को जमा करें और मुसाफिर है, तो दो फर जोर के दो असर के पढ़ेंगे एक अजान होगी, दो एकामत होगी आप अकेले मी हैं तो अजान एकामत कह सकते है सुन्य साही में अधीस है और इमाम हाकिम ने इसे सही मुस्लिम की शर्त पे सही कहा इमाम जाबी ने भी मुवाफ़कत की कि तेरे रब को उस घडरिये पे बड़ा प्यार आता है जो पहाड की चोटी पे अकेले अजान और रिकामत कहके आप ये तो फिसलिटी पे अवेल कर सकते हैं पहाड की चोटी पे अकेले अजान और रिकामत कहके अच्छा आम हालत में भी अगर आपकी जमाद रहे गई है और मस्जिद में आपको पता है कोई फिसलिटी ऐसी नहीं है कि कोई जमाद करवाने देगा आप घर में अकेले अकेले जमाद करवाएं जो इमाम की एक्शन्स है ना तकावत उंची वाज में की तक्विरात इंतिकाल जो है उंची वाज में कहें तस्वियात आइस्ता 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 आइस ना करीब होते हैं कि आप बिल्कुल आपको लगता है कि आप अभी तो आपको अगर वो लुट्फ नजर आए जो वो जगें एंज्वाइ कर रही होती हैं जिनके एससाद आप फील नी कर सकते हैं वो जगा जिस पे आप खड़े हैं वो दरख्त वो पहाड जब वो अल्ला का नाम सुनते हैं तो वो कितने जूंते हैं ये एससाद हम फील नी कर सकते हैं वो लल्ला ने कहा है कि शिर्क इतना बड़ा गुना है करीब है आसमान फट पड़े और जमीन शक हो जाए और पहाड र वो इस चीज़ को फील करते हैं अच्छा आप घार में जब जमा करेंगे ना फिर आप चार-चार फरस पड़ाने अच्छा अब आप सफर वे क्योंके निकले ही नहीं है तो बेतर यह निकल जाना है ना तो जोर कब शुरू है ना तो जस्ट यह हम एक पुल जेलंगा करते ह करीब कोई किसी पट्रॉल पॉम पे वहीं जोरा सा जमा की और इस तरह मैं जब इसलामबाद से आया करता था ना तो जेलंग से पहले ही दीना शायर आता था वहाँ पट्रॉल पॉम था मैं वहाँ पे जो है ना वो अगर दोस्के साथा हूँ तो वहाँ गाड़ी खड़ी क कोच रहे ना खुदा के लिए गाड़ी रखड़ी करवाएं सौधिया में आप अगर सफर करें ना पब्ली ट्रांस्पोर्ट पे अगर वो जोर के वक्त निकलते हैं ना वो कहते हैं भाई आप इशाह के बाद हम गाड़ी रोकेंगे नमाज इंदर जमा करो कोई नमाज के नहीं रोकनी वो इलान करते हैं और वो हमारे लिए करते हैं जो हम बाहर के लोग हैं उनको अरभीयों को बता होता है कि हमने नमाज पढ़के बैठा उधर कोई नहीं गाड़ी रुक वासटा है नमाज के लिए उधर दीन भाद बहुंग आगे कहुंचा है और यह मैं आथ क सफर में तो समझ आता है, बारिश में भी समझ आता है, और खौफ में भी समझ आता है, बगएर किसी मजबूरी के जमा क्यों किया है, उन्होंने कहा ता कि अम्मत के लिए आसानी हो जाए और कोई तंगी बाकी न रहे, इस फिसिलिटी को आज प्रैमिनिस्टर अवेल कर सकता ह चीफ मिनिस्टर अवेल कर सकता है, आर्मी चीफ अवेल कर सकता है, चीफ जिस्टिस अवेल कर सकता है, या वो तमाम औहदेदारान जिनके लिए मुश्किल है, वो औहदादारान इसको अवेल करें, लेकिन वो बंदा जो है फारग है, जिसने रोदाना क्रिकट के लिए नम जुर्बलागा में लिका है, उसमें मुला अली ने पंच सो नमाजों के अलग अवकात अपने गवर्णों को बताया है ये मशिया के लिए कहा हूँ कि आपको भी कहानी करवा के रखा है जिसना सुनियों को कहानी करवाई हुए हैं कि नमाजें जमा नहीं हो सकती है आपको करवाई हुए है कि जमा करनी ही करनी है तो यह नहीं है, अफजल है यह कि पांच अलग वक्त में पढ़े और अगर कोई बहुत मजबूर है तो जमा सूरी कर ले जमा तक्दीम तो मैंने आपको बताई ही जमा ताखीर असर के साथ जमा तक्दीम होगी होगी पहले जमा सूरी है कि जमा सूरी है कि जमा आखरी वक्त में असर अवल वक्त में यानि अगर चार बड़े जमा करना है जो हनफियों के नजदीग भी खलत नहीं है यह जमा सूरी इस तरह है कि एक वुजू में आपने उफसीरिटी वेल कर ली अच्छा ये अच्छा स्वाल है आपका मैं इसको रिबटल कर दो मजीद ये नभी लिस्लाम के वुमी सुनत नहीं है नभी लिस्लाम के जो सुनत है ने बुखारी मुस्लिम है कि आप नमाज हमेशा अवल वक्त में पढ़ते थे उसके अच्छा पिर आपकी एफसीरिटी चिन जाती है सुआए इशा के वो आप लेट करके पढ़ते थे अगर आप जोर अवल वक्त में पढ़ेंगे यानि साड़े बारां पोने एक तो जारा फिर असर जब आपने अवल वक्त में पढ़नी है तो चार बट ही पढ़ सकते है यहां क्या होगा कि जोर लेट हो जाएगी ना अगर आप मोने चार पढ़ेंगे तो यह नभी लिस्लाम की अमुमी सुनत नहीं आप हर नमाज अवल वक्त में पढ़ते थे सवाए इशाकी नमाज के उस सुनत को जो आपका अमुमी अमल है जिन्दा रखने के लिए नमाज अवल वक्त में पढ़ी जाती है अल्बता गर्मियों में आप जोड़ी डिले करके पढ़ते है एक और चीज़ से कसस्रील रही कि कुछ लोगों की जो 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 जाब होती है और जहां पर पहले बढ़े है पेरेंट्स का घर रहा है और जो जो पर दूसरे शाहर में लगे है मेरा केस क्या था? मैं पांट साल यूरस्टी में पढ़ाओं मैं हर फॉर्ट नाइट घार आ जाता था वो हन्फी तो पंदना दिन बताते है न जो मैं उससे भी कम में आ जाता था उस वक्त छोपन में खुद भी अन्फी था तो मैं उस भी मजाफिर था उसके बाद मैं इसलामबाद में जितना रचसा जॉब की जब तक कि मैंने अपना घार नी माँ बनाया क्योंकि मेरे माबाब बीवी बच्चे तो जेलं में थे तो मैं इसलामबाद में भी कसर की फिसलिटी से फायदा उठा लेता था वैसे मैं जाहतर तो जमास ही नमाद पढ़ता था तो पूरी पढ़ता था अगर तो आप 19 दिन से कम घार वापस आते हैं तो ये इस बात का सुबूत है अगर किसी के बीवी बचे रावल पिंडी में हैं माबाब जेलम में अब जेलम भी उसका वतने असली है और पिंडी भी वतने असली है इसलामबाद भी उसका वतने असली है ये टर्म यूज होती है वतने असली और वतने नकली लेकिन अगर सिर्फ जॉब के लिए बैचलर जाता है जिसना स्टूडेंट्स यूनिस्टी में पढ़ने गिया है अगर तो हर चौदा दिन बाद या साथ दिन बाद वापिस आते हैं भले वो दस साल यूनिस्टी में पढ़ते रहे हैं मैं अगर यूनिस्टी में 5 साल पढ़ हूँ तो मैं 5-6 गंडे की ट्रैवलिंग करता था हर वीकेंड पे नहीं तो दो वीकेंड के बाद वापिस आता था तो मैं एक तकलीफ उटा रहूँ ना तो मैं मसाफिर हूँ आप उस थीम को फालो करें कि आपको कसर की फिसिलिटी क्यों दी गई है इसलिए कि आप गरीब लवतनी में आपके बाद रसोर्सी नहीं हैं बागी सारे मसलें इस हुक्म को कोई खतम नहीं कर सकता है रोजा कुरान में आप मुसाफिर चोड़ सकता है अब आप ये कहेंगे कि मेरा रोजा जो है वो सफर बड़ा असान है तो मुझे छोड़ने की जाद नहीं इजादत है लेकिन मुस्लिम शीर में हदीस है कि नवील साम से एक साभी ने पूछा कि आजर मैं रखना चाहूं आप सकते हूं तो इसका मतलब है अगर दोनों घर उसको कंपनी ने फॉर इसंपल दे दिया हुआ है वो परसनल घर उसको कंपनी के फिसलिटी पर भी मिल गया और इदर लाहूर में भी है अचा आगे चलते हैं अलिवरी नॉर्मली जिससा हम लोग है जो ट्रेकिंग करते हैं बहुत जादा पहारों पर चड़ते हैं तो उस दुरान अगर वजू करना पड़ता है तो उसमें शूजों के उपर मसा या जुराबों के उपर में सब उसके बारे में कोई फिसलिटी आगे जो आपने एंक तफ़ा वुजू करके जुराब या मौजे पहन लिए या उपर बूट भी चड़ा लिए तो बूट तो पाक है बूट के उपर मसा हो सकते हैं बूट उताना दरूरी नहीं है बूट भी चमने का मौज़ा ही है ना इकिसम का उसके तलवें वो पाक है जब तक कि आप नजास्त पे पाऊ ना रखें और वो भी जब आप नजास्त पे पाऊ रखा ना जब आप साफ मटी पे पाऊ रखेंगे वो जूतों का तेमम हो गया जूते पाक हो गये यह बुदाओ ने शिकायत कि आरसुला मारी अबाया जमीन के साथ लटकती है बाउसक तो आप मसाफिर तो आप तीन दिन तीन रात तक बगेर बूठ उतारे वे उसकी ओपर मसाख कर सकते हैं इस सही मसलिम मैं, हजरत आईशा से एक बनदा मसला पूचने आता है, उपर तो ताले तीन हादिछ अ सही मसलिम मैं, के बताएं के मुसाफिर और मुकीम के मोज़ों की मस्य की मुद्ध क्या है तो माईशा ने का तुम अली बने अभी तालीब के पास जाओ उनका ज्यादा वक्त रसूल ला के साथ गुजरता था देखे बीवी अज़रत आशा है और वक्त अज़रत अली का ज्यादा गुजरता था तो आप ये 24 गंटे और वो आपके 72 आवर्स होगे तो उसके अंदर अंदर आप दुबारा उतारे बगार आप ये कर सकते हैं मसा कर सकते हैं मसा कर सकते हैं लेकिन ये वला इसाफ दोएगे ये वज़ु आपने पूरा करना है सिस्टर्स अगर वज़ु करके एक दफ़ा हिजाब पहन ले जो मसलसल हिजाब में राती है उन्हें दुबारा वज़ु के लिए हिजाब उतारने की जरूरत नहीं ये को नबीले साम ने पगड़ी ये उतारी भी ये वली इस्तमाल होती थी ये उल्माने मचूर कर दी है मेरे भाई ये दो अलग चीज़े है अर्बी में चमड़े के मौज़ों को कहा जाता है खुफाइन और जो हमारे ये कपड़े के मौज़े हैं या उनके इने कहा जाता है जुराबईन जुराबईन अर्बी का लफज है ये उर्दु वे जुराब बनाव है जामिया तिरमजी में बकायदा चैप्टर है मसा करना जुराबईन पर और उसके नीचे इमाम तिरमजी ने जिस इमाम की तरफ ये मसला मनसूब है ऐमाव उनिफा का Yemen नकल किया कि उन्होंने वे जिस मर्ज में ववाध पाई जुराबे पहनी और उनने मसा किया और कहा कि ये वो काम है जो मैंने जिद्गी में कभी नहीं चा था एमाव उनिफा अपने इस गलतется है तोबा कर के फौट है ये फत्वा उन्हों ने दिया तरह के सिर्फ चमड़े के मौज़े तो वो तो तौबा कर गया और ये जाम्य तिर्मजी में उनकी तौबा का वाकिया नकल आया है, इमाम तिर्मजी ने किया है, आज तक ये लोग छापते हैं, उसके बार डूस पे अमन नहीं करते हैं, तो जो दोनों अलग से हैं, खुफाइन भी, जुराबईन भी, जो ये कहते हैं, जि कितने किलो मेटर चाल सकें, फटे ना, ये खुद से इन्होंने कानिया बनाई हुई है, और ये जो मौज़े पैने वे ना, जितने इन्होंने शर्तें बदाई हैं, इनके तो चमड़े के और ये जहाज, ट्रेन, या गाड़ी के अंदर हैं, ऐसी जगा जहां रुख नहीं सकते, उसके अंदर भी उमख करना, दोना तरीच, देखें, उस बड़ा असान सा तरीका है, आपके पास एक छोटी सी प्लास्टिक की पुड़िया हो, जिसमें आप एक बटी का धेला रख ले, तो जहाज के अंदर भी उसको निकाले, उससे बसा कर ले, ये निया कि आप ने वहां, इसका तरीका लिगाई, उसका तरीका कुरान में, ये मैं आपको बटी वेलेबल है, और पत्थर के ओपर भी इतनी घर्द मुजूद होती है, कोई इशू नहीं है, वहाँ कर सकते हैं, और कुरान में इसका तरीका है, सुर्यान निसा में और सुर्य अलबाइदा के अंदर, कि आपने करते वक्त हाथ मटी पे मारना है, उसके बाद अपने चेहरे का पूरा मसा करना है, जिसना धोते वक्त करते हैं, ये बालों से लेकर यहां तक और यहां से लेकर यहां त वो तो बुहारी मुस्लिम में आया कि वो अगर मटी होती थी तो नबील असलाम से जाडते थे वो जस्ट टच कर लिया उसके बाद जाडे ठीक है वो मटी लगी और जूरूरी नियूं कर लिया उसके बाद दुसी तफ़ा लगा के पहले दाए हाठ का किया और फिर उसी से ही चुकर दूसी आज से भी लगाए हाठ का भी किया यहां तक भी करना दूस्ट है कलाई तक कोनी तक भी दूस्त है यह दोनों अदिसे मज़ूद है ठीक है, अगर आपने शक्से बज़ना है तो आप कोनी तक कर Лें यह दोनों तरीके दूस्त है और यह तरीमम एकवेलिन टू वुजू है और एक्वेलेंट टू घुसल मी है यानि कि सिर्फ फेस और बाजुच घुसल का भी आपका अदा हो गया अगर कोई जुनवी था ना तो पूरे जिसम के और मसा नी करना और ना उस पे घुसल उतारना जुरूरी है अगर सर्दी है या कैटस्ट्राफिक किंडिशन है अबन माजा में अबुदोध में अदीस है एक साभी के सार पे जखम लगा और वो जुनवी था सफर में तो बाकियों ने का कि तू तो पलीद हुआ वै अलाकि ये जो पलीदी है ये हुकमी है ये हकीकी नहीं है उन्होंने उससे घुसल करवाया वो फोट हो गया ठंड लगी तो नबील इस्लाम ने डांटा अपने असहाब को और का कि तुम लोगों ने अपना भाई कतल कर दिया अगर तुमें इल्म नहीं था और किसी इल्म वाले से पूछ लेते तो फिर उसमें पढ़ ले नमाज हो रेगी सकार नमाज हो रेगी सभी हो गया